जब से एनडीए की सरकार बनने की बात तय हुई, तब से एक बात जो चर्चा के केंद्र में थी कि इस बार Railway मंत्रालय जो है जनता दल यूनाइटेड के खाते में आएगा और रेल मंत्रालय जो है जनता दल यूनाइटेड संभालेगा। शपथ ग्रहण से पहले और शपथ ग्रहण के बाद लगातार इस बात की चर्चा हो रही थी। क्षेत्रीय मीडिया ही क्या नेशनल मीडिया पर भी इस बात की चर्चा चल रही थी कि जनता दल यूनाइटेड ने अपना मांग रख दिया है एनडीए के सामने कि Railway मंत्रालय उन्हीं को मिलना चाहिए। लेकिन जब शपथ ग्रहण हो गया और मोदी जी ने पोर्टफोलियो बांटा, तब Railway मंत्रालय जो है भाजपा के खेमे में चला गया और Railway से जनता दल यूनाइटेड का दूर दूर तक कोई ले, लेना देना नहीं रह गया। मतलब ये कि जो खबरें चल रही थी उन सब पर विराम लग गया और इस बात की पुष्टि हो गई कि जब भी नीतीश कुमार या फिर Lalan Singh से ये बात पूछा जाता था कि इस बार भारतीय जनता पार्टी आपको रेल मंत्रालय देगी, इस बात की पुष्टि कीजिए, तो वो ये बात कह रहे थे कि हमने कोई मांग नहीं रखी है भारतीय जनता पार्टी के सामने, एनडीए में हमने बिना शर्त समर्थन दिया है। इस बात की पुष्टि हो गई क्योंकि रेल मंत्रालय एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी के खेमे में चला गया और अश्विनी वैष्णव रेल मंत्रालय की कमान संभालेंगे। हम बताएंगे आपको कि जनता दल यूनाइटेड के खेमे में कौन सा मंत्रालय आया है और Lalan Singh उर्फ राजीव रंजन सिंह जो हैं उनको कौन सा मंत्रालय दिया गया है। उसके अलावा हम आपको यह भी बताएंगे कि गिरिराज सिंह को कौन सा मंत्रालय सौंपा गया है। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप Janta Junction देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। आइए अब हम आपको बताते हैं। सबसे पहले हम आते हैं गिरिराज सिंह पर। गिरिराज सिंह को इस बार कपड़ा मंत्रालय दिया गया है। वो कपड़ा मंत्रालय जो इससे पहले स्मृति ईरानी संभालती थी, इस बार स्मृति ईरानी चुनाव हार गई और मोदी जी के कैबिनेट में उनको स्थान नहीं दिया गया। मोदी जी के कैबिनेट में स्थान इस बार स्मृति ईरानी को नहीं मिला। इस स्थान न मिलने के बारे में भी बहुत चर्चा होती है क्योंकि स्मृति ईरानी जो है मोदी के पसंदीदा मंत्रियों में से एक हुआ करती थी। 2014 में भी मोदी जी ने स्मृति ईरानी को मंत्रालय सौंपा था, 2019 में भी सौंपा था और 2024 में वो चुनाव हार गई तो उनको मंत्रालय नहीं दिया गया, उनका मंत्रालय गिरिराज सिंह को सौंप दिया गया। उसके बाद अब आते हैं हम राजीव रंजन सिंह उर्फ Lalan Singh पर। मुंगेर से लोकसभा सीट जीत करके आए राजीव रंजन सिंह उर्फ Lalan Singh जनता दल यूनाइटेड के कोटे से केंद्र में मंत्री बने हैं, कैबिनेट मंत्री बने हैं और उनको जो मंत्रालय सौंपा गया है इस मंत्रालय को इससे पहले गिरिराज सिंह संभाल रहे थे। आप समझ लीजिए कि गिरिराज सिंह पहले पंचायती राज, मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी विभाग के मंत्री थे और उनका पोर्टफोलियो जो है उठा करके सीधा सीधा ट्रांसफर कर दिया गया है राजीव रंजन सिंह उर्फ Lalan Singh को। अब राजीव रंजन सिंह उर्फ Lalan Singh जो है वो पंचायती राज, मत्स्य विभाग, पशुपालन और डेयरी वाला जो मंत्रालय है वो संभालेंगे। और उसके बाद इस मंत्रालय की कमान जो है उनके हाथों में सौंप दी गई है। इसके साथ ही इस बात की चर्चा तेज हो गई है कि जनता दल यूनाइटेड को रेल मंत्रालय नहीं मिला तो क्या नीतीश कुमार इस बात से नाखुश होंगे, या फिर नीतीश कुमार और भाजपा में कोई और डील है, या फिर नीतीश कुमार जो है बिहार में मुख्यमंत्री पद के बदले भारतीय जनता पार्टी का ये डील स्वीकार कर लिए हैं। अब वक्त बताएगा कि अब नीतीश कुमार ने किस बात पर डील किया है और क्या डीलिंग है। बाकी आप समझ लीजिए कि जनता दल यूनाइटेड की एक प्रमुख मांग रही है बिहार को स्पेशल स्टेट बनाने का, विशेष राज्य का दर्जा देने का, जो अब तक पूरी नहीं हुई है। और इस बार भी जनता दल यूनाइटेड ने बिना शर्त समर्थन किया है, जबकि जनता दल यूनाइटेड उस भूमिका में थी कि अगर वो चाहती तो अपनी बातों को मनवाने के लिए भारतीय जनता पार्टी को और एनडीए को मजबूर कर सकती थी, लेकिन उसके बाद भी जनता दल यूनाइटेड ने बिना शर्त समर्थन दिया है। नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बन चुके हैं और अब देखना यह दिलचस्प होगा कि इस बार नीतीश कुमार का मांग जो है मोदी जी पूरा करते हैं कि नहीं, बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देते हैं कि नहीं। बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं, गिरिराज सिंह और राजीव रंजन सिंह और Lalan Singh के पोर्टफोलियो के बारे में आप क्या सोचते हैं, और क्या लगता है कि नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बीच में क्या डील हुई है, इस पर आप क्या सोचते हैं? अपनी राय कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।